तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट को लेकर के डीवी सुनवाई से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट। बारह जीरो इक्यानवे के मुद्दे को आज के समाचार पत्रों में प्रमुखता से स्थान दिया गया है। क्या सरकार 27 को करेगी नियुक्ति की बात, ये बहुत ही होता है महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर, क्योंकि जिस तरीके से पिछली सुनवाइयों में सरकार खुद की एसएलपी पर पूरी तरीके से फंस चुकी है, अब उससे निकलने के लिए सरकार के पास मात्र एक ही रास्ता है कि किसी भी तरीके से बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट कर पर नियुक्ति प्रक्रिया की बात को आगे बढ़ाया जाए और लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों से किसी तरीके से समझौते के माध्यम से आगे बढ़ते हुए मामले को सॉर्ट आउट करने का प्रयास किया जाए। तो सब कुछ विस्तार पूर्वक जानेंगे। आप सभी लोग वीडियो में अंत तक बने रहें और प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और देख लेते हैं बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट से जुड़ी हुई आज की बड़ी अपडेट के बारे में। सबसे पहले दोस्तों आज के समाचार पत्रों में बारह जीरो इक्यानवे मुद्दे को प्रमुखता से छापा गया है। क्या है खबर, उस पर नजर डालते हैं। तो प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती 2011 में बचे अभ्यर्थियों की काउंसलिंग निर्देश के खिलाफ अपील, खंडपीठ 27 को सुनेगी यह मामला। हाई कोर्ट की एकल पीठ ने दिया है काउंसलिंग का निर्देश, जिसे सरकार ने डीबी में किया है चैलेंज। लगातार कंटिन्यूअस सुनवाई की गई तीन दिन और उसके बाद मामला 27 को फिर से रखा गया है पीठ के सामने सुनवाई के लिए। इलाहाबाद हाईकोर्ट में प्रदेश के प्राथमिक विद्यालयों में पचहत्तर हजार आठ सौ पचासी प्रशिक्षु शिक्षक ट्रेनी टीचर्स की भर्ती में बचे बारह जीरो इक्यानवे अभ्यर्थियों को काउंसलिंग कराने संबंधी आदेश के खिलाफ राज्य सरकार की विशेष अपील की सुनवाई जारी है। अगली सुनवाई 27 फरवरी को होगी। मायावती के शासनकाल में 30 नवंबर 2011 को जूनियर बेसिक स्कूलों में भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने बचे अभ्यर्थियों को फिर से काउंसलिंग में भाग लेने का निर्देश दिया था। एकल पीठ ने सरकार को नया विज्ञापन जारी कर काउंसलिंग कराने का आदेश दिया, तो इस इसे चुनौती दी गई सरकार की तरफ से। अपील पर न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र और न्यायमूर्ति एस क्यू एच रिजवी की खंडपीठ सुनवाई कर रही है। दो दिन की बहस हो चुकी है। प्रदेश सरकार की तरफ से अपर मुख्य स्थायी अधिवक्ता रामानंद पांडे तथा बेसिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से कुष्मांडा शाही ने बहस की। सरकार का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने 25 जुलाई 2017 एवं बाद में इस मामले में अभ्यर्थियों के दाखिल अवमानना केस में 13 दिसंबर 2019 को भर्ती सही मानते हुए केस खत्म कर दिया था। ऐसे में 2011 की भर्ती को लेकर के शेष अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराने का एकल पीठ का निर्देश देना विधि सम्मत नहीं है। याची अभ्यर्थियों विनय कुमार पांडे और अन्य की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता Ashok Khare, H N Singh, R K Ojha, Anil Tiwari ने बहस की। उन्होंने कहा कि एकल पीठ के आदेश में कोई त्रुटि नहीं है। सरकार की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में दाखिल अवमानना वाद में सही तथ्य प्रस्तुत नहीं किए गए। कोर्ट के इस प्रश्न के जवाब में कि क्या सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद हाई कोर्ट प्रकरण में सुनवाई कर सकती है, कहा गया कि हाई कोर्ट को विधिक कोई विधिक बाधा नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ अभ्यर्थियों की याचिका पर हाई कोर्ट को सुनवाई करने का निर्देश दिया है। खंडपीठ ने परिषद के अधिवक्ता से काउंसलिंग के लिए अपनाई गई चयन प्रक्रिया व कट ऑफ मार्क संबंधी नियमों को बताने के लिए कहा है। हाई कोर्ट ने विनय कुमार पांडे व अन्य तथा इससे संबंध अन्य याचिकाओं पर यह आदेश पारित किया है कि शेष बचे अभ्यर्थियों की काउंसलिंग कराने के लिए नया यानी फ्रेश विज्ञापन 5 फरवरी 2024 से शुरू होने वाले सप्ताह में जारी किया जाए और विज्ञापन 3 अखबारों में प्रकाशित कराते हुए आगे की कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। लेकिन सरकार की तरफ से सिंगल बेंच के आर्डर के अनुपालन को आगे नहीं बढ़ाया गया, बल्कि उस आर्डर को 19 पॉइंट मान पर आपत्ति जताते हुए एसएलपी दाखिल कर दी DB में और आर्डर को चैलेंज कर दिया। अब आप सभी लोग जानते हैं लगातार सुनवाई चल रही है और उसी क्रम में 27 को महत्वपूर्ण सुनवाई लगी हुई है। और अगले अखबार में यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं उसी मुद्दे को प्रमुखता से उठाया गया है, बचे अभ्यर्थियों के काउंसलिंग निर्देश के खिलाफ अपील। अब आप सभी साथियों को बता दें बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में जो बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट है उस पर सिंगल बेंच का जो आदेश आया था उस आदेश के तहत बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रक्रिया फरवरी के अंतिम सप्ताह तक पूरी करनी थी। यानी अगर उस नियम के आदेश के अनुपालन में सरकार आगे बढ़ रही होती तो आपको बता दें आज की डेट में आप सभी की नियुक्ति की कार्रवाई अपने अंतिम चरण में होती, लेकिन सरकार ने उस आदेश के अनुपालन में असमर्थता जताई और जो सिंगल बेंच का आर्डर था उसमें 19 पॉइंट को लेकर के एक एसएलपी DB में फाइल की और जहां पर सिंगल बेंच के आर्डर को चैलेंज कर दिया गया और पूरे आर्डर, आर्डर को 19 पॉइंट पर विधि सम्मत नहीं माना गया है सरकार की तरफ से। अब उसी पे लगातार सुनवाई हो रही है। आप सभी को बता दें जो सुनवाई अभी तक हो चुकी है उसमें सरकार जो है बहुत पीछे नजर आ रही है बहस में और अपने तथ्यों को प्रूव्ड करने में कोर्ट के अंदर। वहीं अभ्यर्थियों की तरफ से जो धमाकेदार पैरवी की गई है वो पूरी तरीके से बारह जीरो इक्यानवे की जीत सुनिश्चित करने वाली बहस निकलकर सामने आई है। हालांकि अब 27 तारीख को मामले को सुनवाई के लिए फिर से लिस्टेड कर दिया गया है और जो दोनों एसएलपी सरकार और बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से हैं उनको एक साथ अब 27 तारीख को सुना जाएगा और 27 तारीख को इस मामले में फाइनल सुनवाई होते हुए आप सभी को नजर आएगी। और एक मैराथन बहस यहां पर आपको बता दें एक बार फिर से मोस्ट सीनियर एडवोकेट और सरकार के अधिवक्ताओं के बीच में धमाकेदार मैराथन बहस देखने को मिलेगी, जहां सरकार आपको बता दें हर संभव ये प्रयास करेगी कि इस लिस्ट पर नियुक्ति प्रक्रिया न पूरी करनी पड़े, क्योंकि जो वो तथ्य रख रहे हैं नियुक्ति प्रक्रिया पूरी न करने को लेकर के उन तथ्यों को वो प्रूव नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए आपको बता दें सरकार की जो एसएलपी है उसमें खुद जाकर के वो DB में फंस गई है और अब सरकार के पास एक ही रास्ता है कि किसी तरीके से मामले को शॉर्ट आउट कर लिया जाए DB से। अब आप सभी को बता दें 27 की सुनवाई के लिए क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्या जिस तरीके से पिछली सुनवाई पर सरकार फंसी है DB के अंदर, तो क्या 27 फरवरी को नियुक्ति की बात करेगी, यह इंपॉर्टेंट बात है। तो कुल मिलाकर के सरकार के पास अब अभ्यर्थियों के अधिवक्ताओं की बहस का कोई काट नजर फिलहाल नहीं आ रहा है, लेकिन 27 की जो सुनवाई है वो फाइनल और मैराथन सुनवाई बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है और ये डिसाइडर सुनवाई होगी कि मामला किस ओर जा रहा है। हालांकि अभी तक अगर देखा जाए तो 99% चांसेस बारह जीरो इक्यानवे लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों की जीत के पक्के होते नजर आ रहे हैं। बाकी 27 तारीख को आप सभी को बता दें सरकार जो इसमें नया प्लान चलने की तैयारी कर रही है मेरिट को लेकर के, हालांकि उस पर भी अभ्यर्थियों की तरफ से बड़ी तैयारी पूरी कर ली गई है और मेरिट पर भी एक बार फिर से सरकार के अधिवक्ताओं को कोर्ट के अंदर पटकनी देने की अभ्यर्थियों के मोस्ट सीनियर एडवोकेट की तैयारी पूरी हो चुकी है। अब सरकार के पास दोस्तों आप सभी को बता दें 27 फरवरी को कोर्ट के अंदर नियुक्ति को लेकर के ही आगे बढ़ने की बात जो है वो एक ऑप्शन नजर आ रहा है। अब ऐसे में सरकार आप सभी को बता दें रिक्त पदों का हवाला देकर के जो है याची लाभ की ओर भागती नजर आ सकती है 27 फरवरी की फाइनल सुनवाई में, क्योंकि आप सभी लोगों को बता दें कि अभी तक जो कोर्ट बहस हुई उसमें सरकार ने कहा है कि अब 2011 की भर्ती के रिक्त पद जो थे उसे हमने दो हज़ार अठारह में जो भर्तियां हुई उनमें उन पदों को ऐड करते हुए भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली है। यानी अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में ग्यारह हजार दो हज़ार ग्यारह की जो बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती इसके रिक्त पद ऐड हो चुके हैं। और ऐसे में अब हमारे पास बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट को नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने के लिए पद ही रिक्त नहीं है। तो ये जो बात उनकी तरफ से कही जा रही है, अगर इसे वो अप्रूव्ड कर लेते हैं कि छाछठ छह सौ पचपन पर नियुक्ति प्रक्रिया जिस तरीके से उन्होंने पूरी की है उससे कोर्ट अगर सहमत होती है तो ये 27 को आपको बता दें याची लाभ देते हुए भागते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन अभी ये कुछ भी कहना जल्दबाजी है, क्योंकि 27 की जो सुनवाई है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है और उसके लिए हम सभी को बेहतर तैयारी के साथ रणनीतिक रूप से कोर्ट के अंदर उतरना होगा। जिस तरीके से सरकार और उसके अधिवक्ताओं की DB में घेराबंदी की गई है और सरकार को खुद की एसएलपी में इस बुरे तरीके से फंसा के रखा गया है, वो आगे चक्रव्यूह जारी रखना है और वहां से हमको जीत ही लेकर के आनी है। और जिस तरीके से शमशेरी सर ने अपने आदेश में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों की नियुक्ति की बात की थी, उसी तरीके से DB से एक बेहतरीन डिसीजन आए और सभी अभ्यर्थी जो बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल हैं उनकी नियुक्ति का ही आदेश निर्गत हो, इससे नीचे कुछ भी नहीं। हालांकि सरकार अपने दांव पे चलने की तैयारी में पूरी तरीके से उतरेगी 27 को, लेकिन उसके सभी दांव फेल करने हैं अपने मोस्ट सीनियर अधिवक्ताओं के द्वारा। ये तैयारी हमारी लोगों की पूरी होनी चाहिए और बेहतर जीत मिलनी चाहिए 27 को। तो बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में सत्ताईस फरवरी और आज की महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में हमने डिस्कस किया। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की लेटेस्ट अपडेट के लिए। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।